नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल टेक्वाइन पर आज की वीडियो में हम दा आर्केड से रिलेटेड एक काफी ज़्यादा इंपोर्टेंट अपडेट को देखने वाले हैं और ये अपडेट आप में से कई लोगों के लिए काफी ज़्यादा यूसफुल होने वाली है जैसा आप सभी को पता है आर्केड में हर एक मन्त एक ट्रिविया को और्गनाईस किया जाता है तो मार्च में भी इस ट्रिविया को और्गनाईस किया गया था इसी trivia के regarding आप सभी के लिए एक important update है जैसा आप सभी को पता है trivia में दो type की labs होती है जिन में से एक lab होती है जिने आप पूरे मन्थ में कभी भी कर सकते हैं और जो दूसरी type की labs होती है उन्हें आपको किसी भी मन्थ के एक particular week में complete करना होता है इसे मैं थोड़ा और elaborate करता हूँ जैसे आप March trivia को open करेंगे तो यहाँ पे आपको कुछ labs मिलेंगी जिनके आगे ऐसे week 1, week 2, week 3 और week 4 मिलेंगे तो यह वो labs होती हैं जिने आपको मन्थ के उसी week में complete करना होता है जैसे जो यह first वाली lab है इसे हमें March के first week में complete करना था और जो यह second वाली lab है March के second week में complete करना था और similarly ऐसे ही week 3 और week 4 और जैसे ही कोई week end होता है तो उस week की particular lab को close कर दिया जाता है जैसे जब March का first week end हुआ था तब इस lab को close कर दिया गया था और जैसे ही second week end हुआ था तब इस lab को भी close कर दिया गया था इसका मतलब अगर आप इन week labs को miss कर देते हैं जैसे अगर किसी ने इस first week में इस lab को complete नहीं किया तो उसके बाद ये वाली lab close हो जाएगी और इसे आप throughout the month access नहीं कर पाएंगे तो इसका simple सा logic यह है अगर आप एक भी week lab miss करते हैं तो आप जो ये trivia वाला badge होता है इसे collect नहीं कर सकते हैं और आप मैंसे कई लोगों ने इस March trivia के जो ये week labs हैं इन्हें miss कर दिया था जिसकी वज़े से आप ये वाला badge collect नहीं कर सकते थे लेकिन आप सभी के लिए इस March trivia की जितनी भी week labs थी उन्हें दुबारा से open कर दिया गया है तो अगर आपने एक भी week lab miss की थी तो आप उन्हें अब complete कर सकते हैं तो ये एक काफे ज़्यादा important update था regarding this March trivia 2023 अगर आपने इस trivia में participate भी नहीं किया है तब भी आप इस trivia में अभी participate करके इस badge को earn कर सकते हैं जैसा आप सभी को पता है इन trivia की labs को करने के लिए हमें credits की need होती है similarly इस March trivia को भी complete करने के लिए आपको 20 credits की need है और अगर आपके पास enough credits नहीं है तो आपको simply मेरे channel पे जाना है और आपको ये जो first वाली वीडियो है इसे check out करना है इसके थुरू आपको Quick Labs का monthly subscription मिल जाएगा उसके बाद आप March trivia की जितनी भी labs हैं उन्हें बिना किसी credit requirement के complete कर सकते हैं तो आपको simply ये first वाला वीडियो check out करना है अगर आपके पास enough credits नहीं है तो तो आज की वीडियो में arcade के regarding यहीं एक important update आप सभी के साथ share करनी थी तो अगर आपने अभी तक इस trivia को complete नहीं किया है तब आप सभी के लिए एक second chance provide किया गया है जिससे कि आप इस badge को collect कर सकते हैं और एक arcade point को earn कर सकते हैं तो चलिए आज की वीडियो के ही end करते हैं और अगर आपको आज की वीडियो helpful लगी तो please consider subscribing to my channel it really helps me a lot तो चलिए मिलते हैं अपनी next वीडियो में किसी दूसरे topic के साथ तब तक के लिए stay safe, stay healthy